रावल पिंडी से आर्मी तो रावल पिंडी से आर्मी हलीकाप्टर के जरीए जनूबी वजिरस्तान रवाना हुए मिलिटरी केम्प वाना पहुंचे कैडिट कालिज वाना के प्रिंसिपल करनल नदीम इर्शाद ने इस्तक्बाल किया वाना की बे आबो गया चटानों में कभी बारूत की बूबस ही थी कभी यहां खुद कुछ जैक्टे होती थी कभी यहां गोलियां चलती थी दमाके होते थे मैं उस वक्ट पी यहां आया था आज यहां की फजा बदल चुकी है अब यहां तालीम के तरहने बजाए जाते हैं अब यहां बच्चे बसते लेकर किताबे लेकर रवाना होते हैं और मैं इस वक्ट खड़ा हूं कैडिट कालिज وانہ کے سامنے جہاں سو بچے ہر سال داخل ہوتے ہیں اور ان میں سے زیادہ تر جنوبی وزیرستان کے بچے ہوتے ہیں انہی قبائل کے بچے ہوتے ہیں جہاں پہلے لڑائی ہوتی تھی جگڑے ہوتے تھے ہر وقت گولیاں چلتی تھی ان میں سے کئی بچے تقریباً 38 38 بچے پاکستان آرمی میں کمیشن حاصل کر چکے ہیں کئی ڈاکٹر بن چکے ہیں اور کئی انجینئر بن چکے ہیں बहुत से अभी तालीम पा रहे हैं यूं जनूबी वजीरस्तान जहां तालीम का नामु निशान ना था और अच्छी तालीम तो बिलकुल मफ्कूत थी उसके हालात बदल रहे हैं और उन हालात बदलने में कैड़िट कालिज वाना का बहुत बड़ा हिस्सा है आईए चलते हैं कैड़िट कालिज वाना और देखते हैं इसने किस तरह यहां के हालात को तब्दील किया पीटी के लिए ग्राउंड में जमा होते हैं प्लोड़ होते हैं कोच प्लोड़ जल जलसु झेंग कोच जहर गा सार्वी ग्या है आ ऐी गया है लान 1 we better किग Q4 रिएáng ओन पुशभा पुशब पुशब वाट ओड तॅ ऑन जर खाय? ओ़ुट ऑन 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 अएट Actually बुशब और प्रिंसिपल आफिस आए वाना तो एक जमाने में तालबान की सरगर्मियों का मरकज हुआ करता था यहां कैड़िट कालेज बनाने की जरूरत क्यों पेश आई और क्या तालब लुब यहां महफूज है वाना एजनसी हेट कौर्टर भी है इस बना पर यहां पर जी जब आपरेशन के बाद राहे नजात के बाद जब क्लिरेंस हो गई थी तो उसके बाद इस केड़िट कालेज को बनाने का फैसला किया गया ताकि एक डोर स्टेप एजुकेशन फैसलिटी यहां की बच्चों के पास अवेलबल हो अब सिक्यूरिटी की सुरते हाल कैसी है जी अलहमदलिल्ला सिक्यूरिटी अधरवाइस कालेज की लोकेशन भी माशालला बहुत अच्छी है एक साइट पे हमारे सौथ सुधिरस्तान स्काउट्स का एट कौर्टर है दूसी साइट पे जवेद सुल्तान केंप है तो है सच्यूरिटी का कोई प्राबलम अलहमदलिल्ला हमने कभी फेस नहीं किया यहां पर पसमानदा अलाका है गुर्बत भी है क्या इस इलाके के बच्चे और उनके वालदेन फीस देने के काबल है किती फीस है मेजर चंक जो इस कॉलेज में बच्चों का है वो सौथ वजिरस्तान का है और आफकोर्स उसमें क्योंकि हमने एजुकेशन ऑपरचुनिटी जो प्लैन की गई वो प्लैन की गई थी कि सब के लिए एकसा मयस्तर हो जिस आदमी के पास रिसूर्सिस हैं वो तो अपने बच्चों को डियाई खान भी ले जाके पढ़ा सकता है आगे पिशावर भी ले जाके पढ़ा सकता है लेकिन इस कॉलेज को चलाने के लिए फीस सिर्फ 2900 रुपया पर केड़िट पर मंत रखी गई हर तालेब इलम पर खर्च कितना होता है अगर हम इसमें लाइट चार्जेज जो हैं वो शामिल करें तो पर मंत हर केड़िट पे 34,800 रुपीज खर्च होते हैं और फिर बाकी पैसे कौन देता है बाकी पैसे गौर्मेंट आफ पाकिस्तान थ्रू फर्टा सेक्रेटेरियट देती है तो एक केड़िट पे पर NM जो है खर्चा जो हम कल्कुलेट करते हैं तो तक्रीबन कोई 3,80,000 के करीब हर केड़िट पे खर्चा आता है इस कालेज में कुल कितने तालिब इलम जेरे तालीम है और क्या सभी बोर्डिंग हाउस में रहते हैं यह तो सब साबक गवर्नर्स की तसावीर लगी है क्या उनका भी सकैड़िट कालेज में कोई किरदार होता है गवर्नर केपी के जो हैं वो हमारे चेर्मेन बोर्ड आफ गवर्नर्स होते हैं गवर्नर तो बड़े मसरूफ होते हैं क्या कालेज के लिए मीटिंग के लिए वक्त निकाल लेते हैं जी हां बिलकुल जब भी जरूरत पड़ती है तो कभी ऐसा नहीं हुआ कि उनके स्टाफ की तरफ से एकसेस ना मिला हो यह हमारे वाइस चेर्मेन बोर्ड आफ गवर्नर्स जो चेर्मेन के नीचे हमारे डे टो डे कॉलेज अफेर्स जो हैं और मैनेज करते हैं वो जी यूसी सौथ वजिरस्तान होते हैं अभी प्रेजेंटली मेजर जर्नल चालिट जावेद हमारे वाइस चेर्मेन हैं यह मेजर जर्नल इजवान अखतर साब आजकर जो आईएसाई के हैड है इनके जमाने में यह कालिट शुरू है यहां मुख्लिफ कबायल के बच्चों के तलकात आपस में कैसे हैं हमारे नजदीक कौन सा बच्चा किस ट्राइब का है ड़स नाट मेक डिफरेंस वो मेसूद है, वजीर है, दावड है, बनूची है, सुल्मान खेल है अकसरियत किस कबीले के बच्चों की है किसी बी कालिज के मयार का अंदाजा उसकी फकल्टी या असाथसा की इस्तेदा से होता है क्या इस तरह के असाथजा यहां मुएसर है हमारे पस कुल असाथजा की तदाद जो है वे इस वीण शेंतिस है जिन में से दो ने डॉक्टरेट की हुई है, साथ ने एमफिल किया हुआ है और अठाइस जो हैं उन्होंने मास्टर्स किया हुआ है तो क्या ज्यादा तर असाथजा मकामी है हमारी टीचर्स प्रॉपर गॉर्मन्ट प्रोसीजर के तर अधिजिस्बिन्ट होती है अख़़ों में उसके बाद पूरे पाकस्तान से इन्रोल की जाते हैं थ्रूपर प्रॉपर सेलेक्शन बॉर्ड उस इंटर्वियू से गुजर के मेरे पास चार टीचर्स साथ वजिरस्तान के हैं क्या सारे के सारे असाथजा केमपस के अंदर ही रहते हैं तमाम टीचर्स केमपस के अंदर रहते हैं क्योंकि इनके पास टीचिंग के अलावा डुप्लिकेट डूटीज होती है जिसना किसी भी केरिट कॉलेज में होता है कि हाउस मास्टर भी होते हैं तो तुमाम टीचर इस वह से प्रेप अगरे में जूटी भी होती है तो ये कैमपस के अंदर ही रहते हैं क्या हाजर सर्विस आर्मी आफिसर की बतार प्रिसिपल तकर्री का मकसद सिक्यूरिटी को यकीनी बनाना और डिसिपलन का ख्याल लखना है डिसिपलन और सिक्यूरिटी तो एक इन बिल्ट फीचर है जो भी प्रिंसिपल होगा बशक वो आर्मी का हो या सिविलियन हो तो वो तो उसका ख्याल रखे गाई रिखे गाई इसके अलावा इसके उपर कोई hard and fast rule नहीं है में यहां पर post करने की जो शुरू से मेरे से पहले दो army officer थे यहां पर उसकी वज़ा यह थी कि KP government ने request किया था, FATA Secretariat नहीं कि to post an army officer as principle आपको principle बनाया गया है कोई ना कोई इजाफी इस्तेदाद तो होगी जी, अलहमदलल्ला पाक्स्तान army ने मुझे एक तो master's में पाक्स्तान में किया दूसरा पाक्स्तान army ने मुझे आलादालीम के लिए Australia बेज़ जा था जहां पर मेक्वारी युनिवरस्टी सिड्नी से मैंने security studies में master's आए, चल्ड! Trail practice रोजाना का मामूल है जिजन्टर गँ थाइं, वर्ट कमाड़र काईव फ्रेट कमाड़र काईव काईव प्रेट प्रेंट संने स्लoden! संने स्लoden! यारभ वसाओ। मकामी कबाल के सरकरदा लोगों के बच्चे इस कालिज में पढ़ते हैं मलक साथ आप यहां के बड़े भी हैं और आपका बेटा यहां कैड़िट कालिज का तालिब इलम भी है कैड़िट कालिज के बनने के बाद यहां कितनी तब दिली आई है ताकि हमारी लिए वाना में क्रिडिट कालेज बनेगा एजोकेशन के लिए से अलखम्दोलिला मैं समझता हूँ कि यहां पे एक इनकिलाब शुरू है वाना में अब सेक्यूरिटी की सुरते हाल क्या है बच्चे महफूज होंगे तब ही तालीम हो सकेगी अलखम्दोलिला आज वो वाना नई है जो दस याट साल पे लवाना था मुझे याद है कि इदर पे हमें बुलाया गिया कि आप अमारी तरफ एक कदम बढ़ाओ हम इन्शाला आपकी तरफ तीन कदम बढ़ाएंगे वही हुआ हमारे लाके में जो दशगर थे इसको निकाल कर बाहर पेंग दिया मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि हम साथ साल से वाना में काख़ी करवाई में वाना बहुत आगे था सब कुछ था लेकिन ग्रोंड पे कुछ भी नहीं था अलखम्दोलिला जब से नाइन डवीजन वाना में आई आज ग्रोंड पे बहुत बड़े-बड़े मेगा प्राजेक्ट्स आपको देखने को मिलेंगे मैं समझता हूँ केडिये इकान, बनू, पेशाओ, इसलामाबाद, लाओर उसमें इस तरह मनना है जिसना वाना में आपने अपने बेटे को यहां कैड़िट कालिज में दाखल करवा रखा है आप उसे क्या बनाना चाहते हैं? मैं तो जाती तोर पे उसको डक्टर बनाना चाहता हूँ लेकिन बेटे का खुएश है कि मैं आर्मी में जाना चाहता हूँ तो आप मना लेंगे या भो खुद मान मान देंगे यार मैं तो कोशश करूँगा लेकिन जोर नहीं दोंगा जो उसका अपना शाओ के वही होने दोंगा यह किज़े कालेज नहीं यह तो बिल्कुल अचाहे हो तो वाला से बहुत आमने इंशाला में किश्रोश करो तो आमने के बहुत जहाँ मुली डाक्टर ताज मुहम्मद है में गुल मिडलेस्ट अरेबिक एंड इसलामियाद अर्भी आनर्स फारग तैसीर जामा दालो महतानिया कोड़ा खटक मुहतमें जामा दालो मुजरिश्टान वाना फीमेल और मेल सेक्शन दोनों के और वहिसियत वालिद के मेरा बेटरा सौबान अहमा दालो मुजरिश्ट वाना वो नाइन प्लास में पढ़ रहे हैं मौलाना अगर आप पसंद करें तो ये बताएं कि आपकी शादियां कितनी हैं और बच्चे कितने हैं मेरी तीन दीविया हैं अलहमदलिल्ला मेरे बारा बच्चे हैं और चे बच्चे हैं मेरी लाइबरेरी में जदीद तरीन कुतब और रसाहिल मंगवाए जाते हैं आपकी लाइबरेरी में कुल कितनी किताबे हैं और क्या कोई जदीद और ताजा जरायद और किताबे में मंगवाते हैं जी सहरा हमारे पास तकरीमन 3,000 किताबे हैं जो जदीद जरायद है उसमें हम निशनल जिओग्रापिक हैं निउस वेक है, रीडर डाइजिस्ट है जिसमें बच्चे कापी कैड़र्स हमारे कापी इंटरस्ट भी लेते हैं हमारे पास 10,000 के लगबग ई-बुक्स भी है ताजा तरीन जो आपने किताब मंगवाई है वो कौन सी हैं? जो निए किताब है वो खुरशीद कुसूरी का साब का हमने मंगवाया है निदर हाथ नर अडो कौन सी किताबे पढ़ रहे हैं? सर जी साइन्स फेक्ट सर आपने कौन कौन सी किताबे पढ़ पढ़ रहे हैं? खानजदा आप बताएं आपने कौन सी किताब पढ़ अबी? सर मैंने अबी चार्लास डेरोन वाली सर ये निचर्वन तो डार्वन की क्या थियूरी पढ़ी है? क्या इसने कहा था? सर ये निचरलिस्ट था इसने निचर के पारे में लिगा है सर वो नेचर के खुबसूरती को बयान किया है यूरी आफ एवलुशन भी दी ना इसने इसने और भी साइंस के बारे में भी का है सल्मान आप बताया आपने कौन से किताब पढ़ी रसुल्ला करम सर्वासलों का तरीका नमाज पढ़ी इस लाइबरेरी को बादशाजान वजीर के नाम से मानून क्यूं किया गया है इसको मनसूब करने की एक तो बड़ी वज़ा ये थी कि हीज एन इंस्पिरेशनल फिकर जब वो यहां से चले जब उनसे मेरी बादशीत भी एक दो दुफा हुई थी तो कोनर कहते हैं कि जी मैंने अपना ट्रंक अपने सर पर रखके गुमल रिवर क्रॉस किया था बाद में पढ़ते रहे मेडिकल पढ़ा उसके बाद ही सेटल इन युएस से इस एज़ाइब लेकिन सबसे अच्छी बात ही है कि वाना एक अवर्य यर और फिलिंथरोपस्ट एवर्य यर वी रेसीव वन मिलियन फ्रम डॉक्टर बाद्शाजान वसीर जो वह में बिजवाते हैं तो एक्स्टेंड स्कॉलर्शिप टो नीडी फिनेंशली नीडी स्टूटेंट्स किमिस्ट्री लैब आए तल्बा मुख्तिलिफ तजर्बात करने में मसरूफ थे क्लासरूम का दोरा किया बायालोजी की लिबार्टरी में इनसानी आजा के माडल्स के जरीए सिखाया जाता है झाख जिसर के माश्व तर इमिंगriumाधॉ माश्स के जरीए स्कॉलिफ तल्बाटरी में जिस्ट्पिन मोनाजी झाप बादी बन्सानी लmor के जियार जां का दित decades जाता है कभी ना भूल मकामी हैं तहसील सर्वा कई से रहने वाले हैं यहीं इसी कैड़िट कालज में तालीम हासल की और फिर कमिशन हासल किया आज कल लफटैन है आपके क्या महसूस साथते हैं कैड़िट कालज के बारे में कैड़िट कालज वाना की एक ऐसा प्लेट फार्म साबित हुआ कि मुझे आगे जाने का मुके मिला सबसे खुशगवार याद कौन सी है और ना खुशगवार याद कौन सी सजा तो मिली होगी सबसे खुशगवार जो हलाते वो इसी कालज में गुजरे और अपने जो टेंट के साथ जो पनेश्मेंट करवा देते हैं उनमें मज़ा दता और उधरी से मुझे जेव फौज का शौक परिदा हुआ सजा मिलती है तो तकलीफ तो होती है उससे क्या सबक हासल किया जाहरी बात है उसी तकलीफ की मेहनत है कि हम आगे आएं फौज में और अभी फौज में बतोरे कमिशन अफिसर्स अपने फराइश से अंजान दे रहे हैं आपको कमिशन मिला तो आपके खानदान और आपके इलाके के लोगों ने कैसा महसूस किया इलाके के लोग मोटिवेट हुए हैं इसकी सबसे बड़ी मिसाल यह है कि मेरा अपना चोटा भाई नहमत नूर और कजन जावेद वो दोनों मोटिवेट हुए हैं और वो भी इस कालेज में पर रहे हैं वाना कैड़िट कालेज के ओल्ड केमपस पहुँचे प्रिंसिपल करनल नदीम इर्शाद का बेटा भी इसी कालेज में जेरे तालीम हुए कैड़िट कालेज के में कैमपस वापस आए आपका क्या नाम है? मेरा नाम कैरेट अमीर जर्याब खान है मैं सोथ जरिस्तान एजंजी बदर में रहता हूँ किस क्लास में हो? सर जी मैं नाइज क्लास में पढ़ता हूँ सर अमारे गोर्णमर्स ने अमारे कालेज भी बनाए हैं सर इसमें हम पड़ लिकेंग और हम अपने फैमली के लिए सरो कुछ बेतर सो जाएं यहां पर जब आए हैं तो क्या-क्या मुश्किलात पेश आएं बेटे? मुश्किलात तो कोई और कोई भी ने थी सर लेकिन गर से दूरी सर बरदाश करने पड़ती है अब मी की क्या बात यादा थैं? खवाना यादा सर अगर लोग इस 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 इधारे के लिए तरसते हैं और हम जब इस इधारे मेमा हमें मुका मिला तालीम को और आप उसमें खवाना यादा है कौन सी घर की चीज जो है वो याद करते हैं आपकी वाल्दा पकाती हो याना मिलता हो चावल सरगर में में पकाते हैं सर वो बहुत यहाद आते हैं जब चुटियों पर जाते हो तो कितनी प्लेटे काते हो सर जितना जिमन्च है सर मेरा नाम आम अमिर्थ फैले और मैं क्लास सेकंड एर का स्टुडेंट हूँ प्री इंजनेरिंग इस माई कंबिनेशन माशाललो अप कहां के रहने वाले हैं मैं सौध उजिरी सौन का रहने वाला हूँ तो वजीर हैं आप यह सर मैं वजीर हूँ जब यहां बड़ी गड़ बड़ थी बड़े हंगामे थे तो आप किस क्लास में पढ़ते थे जब हम नाइंथ में आगई तो यह बील्डिंग पर काम शुरू था हम यह टेमप्ररी केंपस जो के गुर्नमेंट गरर्स डिग्री कालेज थे उसमें लड़के थे लेकिन बहुत गड़ बड़ती बट नो फिव फिल वरी रिलेक्स अगर कोई फिर्स एकंड पॉजिशन एचिव करता है तो इसकी तरी टरम फिव माफ हो जाती है तो आपके कितरी टरम्स की माफ हैं? माशालला मेरी तो सेकंड पॉजिशन आई है अभी फिर्स टियर में त्री टरम्स मेरी फिव माफ हो गई अपने घर जाते हैं? जासर खत्रा तो मैसूस नहीं होता है? अभी तो इदर हर घर का एक एक बचा है सबको पता चला है कि क्या चीज़े तालीम वाकी है तो हम देरे से में उजाले की तरफ ले जाते है तो घर की कौन सी चीज़ याद आती है? जब हम काना काते थे और बेढ़ देते तोले बहुत गप्शप लगाते थे इदर तो महूल तोला सीरिस महूल होता है और पीर हम तो सीनियर ही है हमसे तो ये चोटे बचे सीकेंगे कि ये किस तरह भी हो करते है तो इदर वो गप्श पीर नहीं रहती काना के बाद फुट पाल का मैच तेकने ग्राउंड में पहुंचे कैड़िट्स ने मुख्लिफ करतब और कलाबाजियों का मुझाहरा किया मार्शल आर्ट सीखने वाले कैड़िट्स ने हातों से पत्थर तोड़ कर दिखा दिये कैड़िट कालेज वाना की जमीन तो राकी है इसके अंदर चटाने हैं आपने सबस घास कैसे होगा लिया सबसे पहले हमने यहां पर हल चलाया हल चलाने के बाद बड़े बड़े पत्थर जो बॉल्डर्स थे वो निकाले गए उसके बाद एक और चीज़ जो दूसरे अलाकों में लोग कंसिडर नहीं करते हैं स्वीट सॉयल तो इसके उबर कहीं और से स्वीट सॉयल मंगवा कर उसकी ले डाल के उसको कंपेक्ट किया गया और फिर गास लगाया गया कालेज वाना के नताइज बहुत अच्छे हैं 98 फीसद बच्चों ने ये ग्रेड हासल किया तो क्या खेलों पर तबज्ज़ सिर्फ नमाईशी है नहीं खेलों पर भी उतना ही जोर है क्योंकि इनकी फिजिकल हेल्थ जो है बच्चों की वो भी उतनी ही इंपॉर्टन्ट है आपने किस तरह तक्सीम कर रखी है कितने गंटे पढ़ाई और कितने गंटे स्पोर्ट्स दिन में तकरीबन सेवन आर्स जो हैं वो पढ़ाई के लिए हैं और टू एन हाफ आर्स जो हैं पी टी एंड गेम्स वो स्पोर्ट्स के लिए है तो क्या 98 फीसद बच्चों के ए ग्रेड लेने के लिए साथ गंटे पढ़ाई काफी है चीचर क्लास में जो चीज पढ़ा रहा है वो इस तरीके से पढ़ाई कि उसके बाद बच्चा सिर्फ उसकी रिवीजिन करे वो दुबारा उसको समझने मत जाए एक दो एका दुका कैसिस ऐसे हो सकते हैं जिसके लिए हम S.R.M.D. की क्लासिस होती है स्टुडेंट्स रिक्वारिंग मोर टाइम वो बिल्कुल हम आइडेंटिफाई करते हैं और उनकी जदा तादाद शुरू में होती है आस्ता आस्ता खतम होती जाती है कहा के रहने बाले हैं? यहां पर वाना लोकल लोकल है? अच्छा यह बताएं कि क्या इससे पहले भी कभी ब्लेड खेली है या कालिज में आके शुरू की? ने, इससे पहले कभी भी नहीं किला है इदर कारिज में शुरू किया है कारिज में खेल तुल्बा की तफरीक के लिए इंडूर गेम्ज में शत्राज, टेबल टैनिस और ब्लियर्ड खेलने की सहूलत मौजूद है माली के तोर पर आप काम करते हैं किती तरखा है? आज कल तो 19 वह उपर मिल रहे हैं उस वक्त मेरी तरखा दस अजार थी और 22 नफूस का मेरा फेमली है और इसमेंसे मेरे तीन बच्चिया जहनी मरीजी है लेकिन बाराल कालेज वालों ने मेरे साथ काफी हेल्प किये हैं पहले पहले 13,000 रुपई अमारे वीपी साहब ने अपने जेब से आधा किये बाराल करनल अजमन साहब सर जो पहले पहले आया था इसे मैंने रिक्वेश्ट किया आपका बेटा माशालला अफसर बन गया ये काम्यावी कैसे हासल हुई आपने दौाएं की आपने मेनत की कौन सी चीज जो है उसका असर हुआ है खास करनल परीज साहब को अला उसे हमेशा खूश रखे उसने मझे बो बुलाया था कि वाइस अप आतारह लाका बोरिंग चाहिए आपको यह EPS कौार्टव में बेटे के दाख्るा है मैं बोला है कॉर्ण लूटे मुझे के दाख्ला चाहिए बरी कौार्टव में अधी लाइन कारनल ने मुझे बोला हैु solidarity की बोलो के है कि up की कार ना सूर्ड जाए कैनेट कालेज अमीरों के लिए आपका ख्याल था कि यह किए अमीरों के लिए बन रहे हैं। मैं यह फीस वागरा कैसे अदा करूंगा। उसने बोलाए कि नहीं बेटे को इतला दो कि टेश देए। टेश दिया है, पास हुआ, जब वापस बुलाए है, फिर भी मैंने बुलाए है कि सर मेरे पास तो पैस है नहीं है। मैं कैसे पैस है। उसने बोलाए है बेटे को इधर चोड़ दो, आला खेर करें। वाना और काकूल के महाल में कितना फरक है। कुछ ज़्यादा फरकी नहीं है, रूटीन एकी जाईसी है, लेकिन वापर यह के सकती ज़्यादा होती है। कैरिट कालजवाना की सबसे खुशगवार याद कौन सी है। सबसे पहले जो मेरे जनरल क्याइन के साथ मलाकात हुई थी, तो मेरे यह सबसे खुशगवार वाए गयता है। कौन से खाने की चीज़ है जो आपको याद आती है कैरिट कालजवाना की। कैरिट कालजवाना का लोब याद खास करम याद रखते हैं। क्यांके बड़ा टेस्टी, आज तक मैंने कोई ऐसा टेस्ट नहीं देखा जो टेस्टी दरी बनता था खेड़ कालजवाना हुआ हुआ जनाह हाउस हास्टल्स पहुँचें। कैरिट के लिए उम्दा, आराम दे और कुशादा कमरे बनाए गये हैं। आपने कहां से तालीम हासल की। मैं कैर कालेज कोईवार्ट से पुड़ा हुआ हुआ। यहाँ पर क्या मुश्किलात हैं। स्टुडेंट्स जो जिस बेग्राउंड से आते हैं, वो काफी वीक होते हैं। इसलिए यह शुरू में हमें मुश्किलात यह पेश आती हैं कि स्टुडेंट लिखने के काबल होते हैं न बोल सकते हैं। तो हम उन्हें वो स्किल इंप्रूव करते हैं फाद वान मांथ के लिए। क्या शादी शुदा हैं। बच्चे कहा रहते हैं। बच्चे भी कौाट में रहते हैं। बच्चों के पास कितनी देर बाद जाने का मौका मिलता है। मैं दो माईने बाद, ड़ए माईने बाद। तो दिल अधास होता बच्चों? दिल अधास तो ओता है क्यों निए। और तन्खा ठीक मिलती है? तन्खा गाफी अच्छी मिलती है, जिए जी। ग्रेड अठारा की ग्रेड श्टारा की? ग्रेड अठारा की शाम के बाद तैयारी के लिए प्रेप क्लास भी होती है क्या पढ़ रहे हैं? इस टाइम बायो पढ़ रहा है, बायो जी तक कितने गिंटे की क्लास होती है, ये प्रेप क्लास शाम को होती है? जी अब शाम नमाज के बाद 6 बच कर 35 मेंट से लेकर 7 बच कर 500 मेंट तक होती है अच्छा और इसमें हर बच्चा अपना पड़ता है जी जिसकी जो मर्जी हो जो तैयरी करने हो पड़ सकता है अच्छा इसमें बातें भी कर लेते हैं? नहीं बात एक इजाज़त नहीं है अच्छा तो बातें करने को दिल करें तो फिर क्या करते हैं? बस एक गंड अबीसमेंट तक कंट्रोल करना पड़ता है अच्छा और बियालोजी में किस चीज़ की तियारी कर रहे हैं? मैं सेस्टिंग के स्टेडी कर रहा हूँ कौन से की? जिस तर अर्गनिजम को किस तर डिवाइड करते हैं मुख्तलिफ ग्रूप्स में मुख्तलिफ क्लास रूम्स का दोरा किया आपने मैथ में सौ फीसद नंबर सा हसल किये तो क्या बजा है? क्या आप में कोई खास लाहियत है मैथेमेटिक्स को, रियाजी को समझने की? सर, प्रेक्टस ज्यादा कीजी सर और जो कोर्स ता वो बार बार रिविजिन ज्यादा कीजी सालाना डिनर नाइट के मेमाने खसूसी बर्गेडियर आसन गुल्रेज थे डिनर को शानदार रवायात के साथ पांच कोर्सिज में पेश किया गया खाने का आगाज जंटलमेन बिस्मिल्ला कहकर और घंटी बजाकर होता है मैं स्टार्टस है जंटलमेन बिस्मिल्ला शानदार वर्दियों में मलबूस वेटर्स कितार अंदर कितार डिश्ज लेकर आते हैं रवायत ये है कि चम्चा और कांटा सीधा रख दिया जाए तो खाना खतम होने का एलान होता है डिनर का एक सताम जंटलमेन अलहमदलिल्ला कहकर और घंटी बजाकर होता है जड़न अंटलमेन जो उच में आये तो कैड़िट्स ने वजीर कबाल के रवायती रक्स अतन का मुझाहरा भी किया लाइव बार्बिक्यू का इतमाम भी था